नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूँ रजत देवगन। साल 2022 में एक मुद्दा गरमाया हुआ था, वो था मंदी का खतरा। लेकिन साल 2023 जैसे ही शुरू हुआ तो सबसे ज्यादा फोकस चला गया अदानी ग्रुप समूह के स्टॉक्स पे। बाजार ऊपरी स्तरों पे हल्का जरूर हुआ, लेकिन मंदी की आहट की वजह से कुछ नहीं हो रहा था। अब एक नोट ऐसा आया है जिसने फिर से संदेह पैदा कर दिया है कि 2023 की दूसरी छमाही में हो सकता है कि मंदी ग्लोबल मार्केट्स पे हावी हो जाए। तो चलिए इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं। ये जो नोट जिसकी मैं बात कर रहा हूं वो है jefferies का। क्रिस्टोफर वुड जो कि global head of equity strategy हैं jefferies हांगकांग के, उनका कहना है कि बेस के सिनेरियो में 2023 की दूसरी छमाही में आर्थिक मंदी का खतरा बरकरार है। jefferies के ग्रीड एंड फियर के नोट में, ग्रीड एंड फियर नोट इनका वीकली नोट होता है जिसमें क्रिस वुड ने मंदी के संकेत दिए हैं। Greed and fear note inverted yield curve से प्रभावित है। और आपको ये भी बता दूं कि जनवरी में आईएमएफ ने 2023 में मंदी का संकेत दिया था। आईएमएफ ऑलरेडी ये संकेत दे चुका है और अब jefferies ने भी ये बात की है। 2022 की दूसरी छमाही में यूएस में महंगाई में कमी रही है, क्रिस वुड का ये कहना है। उनका ये भी कहना है कि एस एन पी 500 फिलहाल 18.5 टाइम्स फॉरवर्ड पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। ये तो ऑप्टिमिस्टिक है, बहुत ही आशावादी है, जबकि एस एन पी 500 कंपनियों के मुनाफे की अनुमानित ग्रोथ जो है वो सिर्फ 1.8% रह सकती है। अब जो इन्वर्टेड यील्ड कर्व जिसके बारे में बात हो रही थी, ग्रीड एंड फियर जो एक नोट है उसने इन्वर्टेड यील्ड कर्व को भी आधार माना है। तो ये क्या होता है इन्वर्टेड यील्ड कर्व? देखिए, होता यह है इन्वर्टेड यील्ड कर्व में कि जो ब्याज दरें हैं शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स पे जो ब्याज दरें हैं वो लॉन्ग टर्म वाले बॉन्ड्स के ब्याज दरों से एकदम से ज़्यादा हो जाती हैं, यानी कि छोटी अवधि में ब्याज दर ज़्यादा होती है और लिक्विडिटी की इससे पता लगता है कि ज़रूरत इस समय ज़्यादा है इकोनॉमी में। इतिहास में इन्वर्टेड यील्ड कर्व जब जब बना है, यानी कि छोटी अवधि की बॉन्ड यील्ड लंबी अवधि के बॉन्ड यील्ड से जब जब ज़्यादा होती है तब वो एक मंदी का अलर्ट बता देती है। और अमेरिका में है ये बहुत समय से है कि short term bond yields long term bond yield से ज़्यादा हैं। यूएस में दो साल के बॉन्ड पे जो ब्याज है, यील्ड है, वो है 4.5% और 10 साल के जो बॉन्ड पे यील्ड है वो है 3.7%। तो इसका क्या मतलब, क्या मंदी आने वाली है? इसका मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड ये है? नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि सपोज करो आप किसी बैंक में पैसा जमा करते हो, तो अगर लॉन्ग टर्म में आप उस बैंक को पैसा देते हो तो आप उम्मीद करो कि मेरा रिस्क ज़्यादा है और मेरे को ज़्यादा ब्याज मिलना चाहिए। शॉर्ट टर्म में पैसा डालने में आपका रिस्क कम है तो कम ब्याज मिलना चाहिए। स्थिति हो गई यहाँ पर इन्वर्टेड। आपने शॉर्ट टर्म के लिए पैसा दिया बैंक को तो बैंक बोल रहा है मैं आपको ज़्यादा ब्याज दूंगा, और लॉन्ग टर्म के लिए अगर पैसा डाला तो बैंक बोल रहा है कि कम ब्याज दूंगा। तो इससे थोड़ा संदेह पैदा होता है। अगर यूएस इकोनॉमी को उसकी तुलना में देखो तो अगर यूएस सरकार के बॉन्ड में आप अगर दो साल के लिए पैसा डालोगे तो आपको ज़्यादा ब्याज मिलेगा और दस साल के लिए पैसा डालोगे तो उस बॉन्ड में आपको कम ब्याज मिलेगा। यानी आपने यूएस इकोनॉमी में अगर पैसा डालना है तो आपको संदेह होगा कि भैया दस साल के बॉन्ड पे मेरे को कम पैसा क्यों दे रहे हैं, जबकि दस साल मेरा पैसा रख रहे हैं, मेरा रिस्क फैक्टर तो बहुत ज़्यादा है। तो ये हो गया इन्वर्टेड यील्ड कर्व। अब हिस्टोरिकली अगर आप देखो, इतिहास में देखो, तो जब जब ऐसे इंडिकेटर्स आए हैं तो छह दशकों में, पिछले छह दशकों में सात रिसेशंस में सिर्फ एक बार इन्वर्टेड यील्ड कर्व का जो ये जो ट्रिगर है ये फॉल्स हुआ है, बाकी हर बार सही हुआ है। यानी रिसेशन को प्रेडिक्ट करने में ये बहुत बड़ा इंडिकेटर है और ये बहुत समय से इन्वर्टेड यील्ड कर्व चल रहे हैं अमेरिका में। देखते हैं कि अब जब आईएमएफ बोल रहा है, jefferies बोल रहा है और पहले रेटिंग एजेंसीज बोल चुकी हैं और वो वक्त नज़दीक आता चला जा रहा है, 2023 की दूसरी छमाही जैसे ही अब शुरू होगी, इनफैक्ट ये अगले चार महीने बाद, तो क्या ग्लोबल मार्केट्स में ये रिसेशन आता है कि नहीं। लेकिन हाँ, ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस नोट का ना ग्रीड एंड फियर नोट का ये दूसरा हिस्सा भी है जो jefferies ने बताया, उसमें इंडियन मार्केट्स को में फोकस जो है वो बताया गया है और उसमें jefferies किन शेयर्स को उन्होंने अपने पोर्टफोलियो में वेटेज कम की है वो दो शेयर्स उन्होंने बताए हैं। एक है H D F C life insurance और एक है आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड। पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़बरदस्त बिकवाली हुई है इन दो स्टॉक्स में। अच्छा, jefferies ने क्या बदलाव किए हैं ये बताते हैं आपको अपने पोर्टफोलियो में। उनके दो पोर्टफोलियोज हैं, एक है Asia ex Japan long only portfolio और एक है India long only portfolio. Asia ex Japan long only portfolio में bajaj finance का वेटेज एक परसेंट बढ़ाया है और एच डी एफ सी लाइफ का वेटेज कम किया है। ऐसे ही India long only portfolio में bajaj finance का वेटेज एक परसेंट बढ़ेगा और आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड का वेटेज घटेगा। कुल मिलाकर ये जो मैं बोल रहा हूँ कि jefferies का India long only portfolio ये होता है, आपको बता दें सत्रह भारतीय शेयर से बनता है। कुल मिलाकर 2021 में लॉन्च हुआ था और 17 इंडियन शेयर्स का कंपोनेंट हैं इसमें। ICICI bank, Reliance, ONGC, Maruti Suzuki, Adani ports, ये सब जो स्टॉक्स हैं ये jefferies के India long only portfolio में, यानी कि सिर्फ खरीद के चलते हैं वो, ऐसे स्टॉक्स हैं उनके पोर्टफोलियो में। और जो दूसरा है वो है jefferies का एशिया एक्स जापान, जापान को छोड़ के बाकी पूरे एशिया का पोर्टफोलियो लॉन्ग ओनली पोर्टफोलियो है, उसमें नौ भारतीय शेयर्स शामिल करे हुए हैं, जिसमें reliance industries का वेटेज है छः percent, H D F C life का वेटेज है चार परसेंट, आई सी आई लोम्बार्ड का वेटेज है चार परसेंट, मैक्रोटेक डेवलपर्स तीन परसेंट का वेटेज है, गोदरेज प्रॉपर्टीज तीन परसेंट का वेटेज है, आईसीआईसीआई बैंक का पाँच परसेंट का वेटेज है, H D F C bank छः परसेंट वेटेज है, एल एन टी चार परसेंट वेटेज है और bajaj finance चार परसेंट वेटेज है। तो इसमें थोड़ा ट्वीक हो रहा है। Asia ex Japan long only portfolio में bajaj finance का वेटेज एक परसेंट बढ़ रहा है, एच डी एफ सी लाइफ का वेटेज घट रहा है और ऐसे India long only portfolio Bajaj finance का वेटेज एक परसेंट बढ़ रहा है और आई सी आई सी आई लोम्बार्ड का वेटेज घट रहा है। तो मुद्दा इस रिपोर्ट को बताने का ये था कि अभी भी उतना आसान नहीं होगा 2023 में पैसा कमाना, बिकॉज अगर रिसेशन का खतरा डेवलप हो गया तो वो ग्लोबल मार्केट्स पे डेफिनेटली असर आता हुआ नजर आएगा उसका। उम्मीद करते हैं रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिजनेस जगत के तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहें biz tak. नमस्कार।